वस्तुओं को उनके स्वभाव के साथ होने दें, फिर ना आना होगा ना जाना। इसका मतलब ये कह रहे हैं कि उनको पूर्ण तरह से स्वीकार करें और फिर ना आना होगा ना जाना। ये आना जाना कोई भौतिक क्रिया नहीं है, ये भी मन की क्रिया ही है। आना जाना मतलब नो मूवमेंट ऑफ माइंड, मन की गति नहीं होगी कोई फिर। और इसी गति को अगर हम वेदांत की दृष्टि से देखें तो इसी को कह सकते हैं कि जन्म मरण के चक्कर से मुक्त हो जाएंगे, क्योंकि ये मन ही है जो दोबारा जन्म लेता है वेदांत की दृष्टि से, ना कि कोई और चीज़। इसको आप भक्ति भाव से भी देख सकते हैं। भक्ति में भी हम यही कहते हैं कि हे प्रभु, मुझे सब कुछ स्वीकार है, जो कुछ भी हो, सारी परिस्थितियां, सब कुछ, जो तेरी मर्जी। आगे कहते हैं वस्तुओं के स्वभाव को मान लो, मतलब आपका अपना स्वभाव, और आप बिना परेशान हुए स्वतंत्र हुए चलते जाएंगे। इसी को श्री कृष्ण ने कहा था स्वधर्म। बाकी तो वही है जो हम पहले कर चुके हैं। फिर आगे कहते हैं जब विचार बंधन में होता है तब सत्य छुपा रहता है, क्योंकि सब कुछ धुंधला और अस्पष्ट होता है, और मूल्यांकन करने का बोझिल अभ्यास चिढ़ और थकावट लाता है। ये वही है जो हम पहले कर चुके हैं। मूल्यांकन मतलब वही जो हम जज करते हैं हर एक चीज़ को अपनी मान्यताओं के आधार पर, अपने कंक्लूजन जो निष्कर्ष हमने बना रखे हैं, क्योंकि उन निष्कर्षों के आधार पर ही तो मन की गति जिंदा है। उस गति के कारण ही हमें भ्रम होता है कि मैं हूँ। अगर उनको हटा दिया जाए, उन वस्तुओं को मतलब उन विचारों को हटा दिया जाए, तब वो गति भी धीमी हो जाएगी, फिर कुछ बचेगा ही नहीं, ना मूल्यांकन ना मूल्यांकन करने वाला। इसी को कहा है कि विचार बंधन में। विचार बंधन में है मतलब जो नया विचार है वो पुरानी गति से आ रहा है विचारों की, वो स्वतंत्र नहीं है। स्वतंत्र मतलब जो किसी श्रृंखला का हिस्सा नहीं है, बल्कि खाली मन से उदय हो रहा है, ना कि किसी पुनरावृत्ति के कारण, बल्कि सृजन से, मतलब खाली शून्य मन से।
फिर आगे कहते हैं, भेद और विभाजन से क्या लाभ होगा? मतलब जो ये गति है इतनी मन की, बस ये चलती जा रही है, इससे लाभ क्या होगा? कुछ भी नहीं। आप इस गति में ही फंसे रहेंगे, गोल गोल घूमते रहेंगे और इतने में अंत आ जाता है। आगे कहते हैं, अगर आप इस रास्ते पर चलना चाहते हैं तो विचारों और प्रवृत्ति इंद्रियों के जगत को भी नापसंद मत करें। मतलब कि अब आप देखिए, पहले तो ये कह रहे थे कि लिप्त मत होना, अब कह रहे हैं कि उनको नापसंद मत करो, क्योंकि दोनों चीज़ें एक ही तरफ इशारा कर रही हैं। अगर लिप्त हो रहे हैं आप तो भी आप उसी श्रृंखला की गति को बढ़ा रहे हैं, और अगर आप प्रयास कर रहे हैं विल से, संकल्प से कि हाँ मैं ये नहीं करूँगा, परंतु भीतर वो प्रवृत्ति तो अब भी है, तो वो भी प्रयास और क्रिया से आपको भर देगी। इसलिए ये कह रहे हैं कि बिना किसी प्रयास के चीज़ों को होने दें, ना तो उसमें लिप्त हों, ना ही उससे लड़ने की कोशिश करें, उनको अनायास होने दें बिना किसी प्रयास के, तब वो खुद ब खुद अपनी सही जगह पर आ जाएंगी। तो फिर आगे कहते हैं कि उनको पूरी तरह स्वीकार करना ही मार्ग के साथ होना है, क्योंकि वहाँ पे कोई भी द्वंद्व नहीं होगा, कोई कॉन्ट्राडिक्शन ऑफ एनर्जीज नहीं होगी। रेजिस्टेंस, प्रतिरोध, अगर वो प्रतिरोध हुआ तो आप मार्ग पे आगे नहीं बढ़ सकते, क्योंकि प्रतिरोध का होना मतलब मन में दुविधा, दुविधा मतलब आपकी ऊर्जाओं का क्षय, क्योंकि कहीं भी अगर दुविधा हुई तो मतलब मानसिक ऊर्जाओं का क्षय। तो ये कह रहे हैं उनसे ना तो लिप्त होना है, ना ही उनसे लड़ना है, उन्हें पूरी तरह स्वीकार करना ही मार्ग के साथ होना है। इसका मतलब ये मत समझ लीजिएगा कि ये लिप्त होने के लिए कह रहे हैं। एक लिप्त मन भरा हुआ मन है, जहाँ पे कुछ खाली जगह ही नहीं है कि जहाँ से वो स्पष्टता से चीज़ों को देख सके। लेकिन ये कह रहे हैं कि लड़ता हुआ मन भी खाली नहीं है, वो भी भरा हुआ है। इन दोनों चीज़ों को बस अच्छे तरह से समझिए और चीज़ों को अपनी सही जगह दीजिए। फिर आगे कहते हैं, बुद्धिमान लक्ष्य के लिए संघर्ष नहीं करता, परंतु मूर्ख खुद को बेड़ियों में बांध लेता है। लक्ष्य मतलब वही देख लीजिए, लक्ष्य मतलब कुछ पहले से अपने कर रखा है, अब मन उसको पाने के लिए प्रयास कर रहा है। जबकि ये पूरी कविता में यही कहते आ रहे हैं कि प्रयास अपने आप में एक बहुत गहरी क्रिया है। तो लक्ष्य होगा तो संघर्ष होगा।
और बुद्धिमान आदमी संघर्ष नहीं करता, वो बस चलता जाता है बिना किसी लक्ष्य के। कृष्णा जी हमेशा कहा करते थे कि जो सत्य का सच में खोजी है वो कभी भी सत्य को नहीं खोजता, क्योंकि खोज अपने आप में एक रुकावट है, वो प्रयास है, वो मन की गति को तेज कर रहा है कि हाँ कुछ चाहिए। फ़र्क इतना है कि दूसरे लोग संसार में कुछ खोज रहे हैं, आपने कुछ बना लिया कि हाँ मैं कुछ रूहानी धार्मिक खोज रहा हूँ। गति तो दोनों मन की एक ही है। तो इसलिए कह रहे हैं बुद्धिमान संघर्ष नहीं करता लक्ष्य बनाकर। फिर कहते हैं धर्म केवल एक है, बहुत नहीं। भेद विशेषताएं अज्ञानी की मोह पकड़ने की आदत के कारण उपजती हैं। धर्म एक है मतलब कि वह सनातन धर्म एक है। वो क्या है? वो है कि सिर्फ और सिर्फ मन को खाली करना है और कुछ नहीं। वह खाली मन खुद में ही रास्ता है और उस खाली मन में ही बोध का अवतरण हो सकता है। यही धर्म है और यही शाश्वत है। लेकिन मूर्ख लोग अपनी पकड़ने की आदत के कारण विशेषताएं पैदा कर देते हैं हर चीज़ों में, धर्मों में भी, क्योंकि हर एक आदमी अपने हिसाब से उनको अलग-अलग अर्थ देता रहता है, उनसे कुछ चीज़ें जोड़ता रहता है, कुछ घटाता रहता है, और बाकी चीज़ों में भी ऐसा ही है।